Hello friends, welcome to my channel home science. Friends, आज मैं आपके लिए एक कलर का बहुत ही प्यारा सा पैटर्न लेकर के आई हूँ। इस पैटर्न को आप किसी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं, लेडीज़ के sweater, कोटी, kardign, बच्चों के sweater, जेंट्स के sweater, कैप में भी। तो देखिए हमारा डिज़ाइन है, टोटल चार सिलाई में ही बनकर के कंप्लीट हो जाता है। और इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें चाहिए फोर के मल्टीपल प्लस टू फंदे। चार के उड़े चार फंदे लेने होंगे और उसमें हम दो फंदे और जोड़ देंगे। तो देखिए हमारे पैटर्न की पहली सिलाई, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, उसके बाद में हम एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर देखिए एक फंदा बुना, फंदे को इसको उतारना नहीं है, धागे को पीछे की तरफ घुमाया और एक और फंदा कर लिया। तो एक फंदे पर हमें इस तरह से तीन फंदे कर लेने हैं। देखिए, और ये थोड़े फंदे ढीले ही रखने हैं। इसके बाद में यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदों को सीधा बुनेंगे। फिर से दोनों फंदों पर हम देखिए एक फंदे, ये एक पहले फंदे पर हम देखिए इस तरह से तीन फंदे बनाएँगे एक फंदे का, और दूसरे फंदे पर भी हम एक का तीन बनाएँगे। क्योंकि कम फंदों पर मैं बता रही हूँ इसलिए यहाँ पर ये देखिए साइड में एक फंदा सीधा और दूसरा फंदा भी सीधा। पहली सिलाई आपको इस तरह से बनानी है दो फंदों पर, ये देखिए साइड वाला फंदा छोड़ करके दो फंदों पर एक के तीन फंदे करने हैं, उसके बाद में छह फंदे सीधे बुनने हैं। फिर से दो फंदों पर ये एक, एक फंदे पर एक का तीन करना है, इस पर भी एक का तीन करना है। फिर इसके बाद में छह फंदे सीधे। इसी तरह से पहली सिलाई आपको कंप्लीट करनी है। दूसरी सिलाई पर आते हैं उल्टी तरफ से, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये फंदा है, सादा फंदा है, तो ये देखिए तीन फंदे दिख रहे हैं, तो सीधे की तरफ से सिलाई को डालेंगे हम इस तरह से, और इस फंदे को हम यहाँ पर लेकर के आएंगे और इन तीनों फंदों का हम एक फंदा कर देंगे। इस फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब देखिए ये तीन फंदे दिख रहे हैं, इनको हमें इधर लेकर के आना है, तो ये वाला फंदा पहले हम बुनेंगे उल्टा, और इसके बाद में ये देखिए तीन फंदे हैं, तीन फंदों को हम एक कर देंगे। फिर इसके बाद में चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। अब देखिए यहाँ पर ये वाला जो सादा फंदा है उल्टा फंदा है, और यहाँ पर ये तीन फंदे हैं, तो देखिए सीधी तरफ सिलाई को डालेंगे और इस तरह से घुमा लेंगे इनको। तीन का एक करेंगे, इस फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब देखिए इस फंदे को हमें यहाँ पर लेकर के आना है, देखिए, इन तीनों फंदों के इधर लेकर के आना है तो हम देखिए इस फंदे को इस तरह से लेंगे पहले, या आप निकाल करके भी बना सकते हैं, फिर इसके बाद में हम इनको तीन का एक कर देंगे। दूसरी सिलाई कंप्लीट हो गई और देखिए डिज़ाइन हमारा इस तरह से यहाँ तक बन करके आया है। अब देखिए आते हैं हम तीसरी सिलाई पर, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे और उसके बाद में देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच। साइड वाला फंदा मिला करके हमारे पास यहाँ पर छः फंदे हो गए। अब ये जो चार फंदे थे बीच में, इन पर, इन दोनों फंदों पर हम डिज़ाइन बनाएँगे। देखिए धागे को घुमाएँगे और एक फंदे का तीन फंदे कर देंगे। फिर साइड में भी यहाँ पर हमारे पास छह फंदे रहेंगे सीधे। दो, तीन, चार, पाँच, छ। चौथी सिलाई पर आले, आते हैं उल्टी तरफ़ से। एक, दो, तीन, चार, पाँच। साइड वाला फंदा मिला करके हमारे पास यहाँ पर पाँच फंदे रहेंगे। और देखिए जो छठा फंदा है, ये तीन फंदे हैं, इनको हमें इधर लेकर के आना है। तो देखिए सीधे की तरफ़ सिलाई को डालेंगे और इस तरह से घुमा देंगे। तीनों फंदों का एक कर देंगे, इस फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब देखिए ये वाले तीन फंदे इधर लेकर के आने हैं, तो आप चाहे तो इस तरह से भी बना सकती हैं। देखिए, या फिर आप इस तरह से, या फिर आप जैसे आपको आसान लगे उस तरह से देखिए सारे फंदों को निकालेंगे और इन तीनों फंदों को इधर कर लेंगे। और देखिए इसमें थोड़ा ये फंदा जो है इसका डूबने का डर रहता है, तो इसलिए देखिए इस तरह से भी बना सकती हैं। अब साइड के पांच फंदे इनको उल्टा बुनना है। अब देखिए फिर से पांचवी सिलाई जो है बिल्कुल पहली सिलाई की तरह ही बनेगी। जिस तरह से हमने यहाँ पर ये पहली सिलाई बनाई, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, उसके बाद में दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे। अब इन दोनों फंदों पर डिजाइन बनाएंगे। एक फंदा सीधा बुना, धागे को पीछे की तरफ घुमाया, दूसरा भी फंदा सीधा बुन लिया। फिर यहाँ पर एक फंदा सीधा बुना, धागे को पीछे की तरफ घुमाया, फिर सीधा फंदा। इसके बाद में छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः।
अब इन दोनों फंदों पर बनाएँगे डिज़ाइन को तो इस तरह से एक फंदा बुनेंगे, धागे को सीधी तरफ़ घुमाए, सॉरी उल्टी तरफ़ घुमाएँगे और एक का तीन कर लेंगे। यहाँ पर भी एक फंदा सीधा बुना, धागे को पीछे की तरफ़ घुमाया और एक फंदा सीधा बुना। साइड वाले दोनों फंदे हम सीधे बुन लेंगे। छठी सिलाई, दूसरी सिलाई की तरह साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए यहाँ पर इन दोनों फंदों पर हमने डिज़ाइन बनाई थी तो देखिए सीधे की तरफ़ डालेंगे सिलाई को और ये तीनों फंदों को हम यहाँ पर देखिए सीधे की तरफ़ घुमाना है, सीधी तरफ़ से तीनों फंदों का एक कर देंगे और इसको भी हम उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए इन फंदों को इधर लेकर के आना है, जो तीन फंदे इधर आएँगे तो ये वाला जो उल्टा फंदा है इसको हम इधर लेकर के आएँगे तो इसको पहले बुनेंगे, इसके बाद में हम इनको बुन लेंगे। अगर आप निकाल के बनाएँगे तो ये फंदा जो है, फंदा डूब जाएगा। दो, तीन, चार चार फंदे उल्टे बुने। और देखिए जो पांचवा वाला फंदा है, देखिए सीधी तरफ़ सिलाई को डाला और इस फंदे को हम यहाँ पर लेकर के आएँगे। तीनों फंदों का एक कर देंगे, इस फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब इन तीन फंदों को इधर लेकर के आना है, इसको हमें यहाँ पर लेकर के आना है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से डालेंगे सिलाई को और तीनों फंदों का हम एक कर देंगे। अब देखिए छठी और जो सातवीं सिलाई वो तीसरी चौथी सिलाई की तरह बनेगी। अगला डिज़ाइन हमारा यहाँ पर बनेगा। तो फ्रेंड्स इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है। पांचवी और छठी सिलाई बिल्कुल पहली सिलाई की तरह और जो सातवीं और आठवीं सिलाई होगी वो तीसरी और चौथी की तरह होगी। तो इन्हीं सिलाइयों को आपका आपको रिपीट करते हुए जाना है। तो आपका जो डिज़ाइन है कुछ इस तरह से बन करके आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स डिज़ाइन बहुत ही प्यारा सा बन करके आएगा। जेंट्स sweater के लिए बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है। तो इसे आप किसी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। कोटी kardign में भी ये सुंदर दिखेगा और बच्चों के sweater में भी। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरा अगर मेरा अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन जो है आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।